आज मैंने गीता में पढ़ा कि जो वेक्ती सुख तथा दुख में रादे रादे दोस्तों तो मेरे इस ब्लॉग में आप लोग का स्वागत है मेरा ना मैं संधी और मैं एक UPSS प्रेंट हूँ और मुखर जी नगर मतनी स्टेडी करता हूँ तो इस ब्लॉग में मैं आपको अपना डेली रूटीन बताऊंगा तो आए इस ब्लॉग को आगे लेके चलते हैं आज मैं उठा हूँ 10 बजे क्योंकि मैं रात को सोया था तिन बजे तो मुझे उठने में आज लेट हो गया सबसे पहले कर लेता हूं अपने विश्टर को सही अब हो लेता हूं फ्रेस फ्रेस होने के बाद मैंने किया नास्ता नास्ता में बना है माई क्रोणी उसके बाद मैंने अपने लिखे गोल कि आज मुझे क्या क्या पढ़ना है जो कि का मैं यह डेली करता हूँ कि मुझे क्या क्या पढ़ना है मैं उसको लिख लेता हूँ और उसे जब तक पूरा नहीं कर पाता तब तक सोता नहीं सबसे पहले मैं पढ़ूँगा दो घंटे हिस्ट्री हिस्ट्री का नोर्स जो कि मैंने क्लास के साल साथ एक सौड फॉर्म में बनाया है जो कि मैं डेली पढ़ता हूँ और रिवीजन करता हूँ हेलो दोस्तो तो दो घंटे हिस्टी पढ़ने के बाद अब हम करेंगे जियोग्राफिक की दो क्लास और लाइन एक एक गंटे की यह है मेरी पहली क्लास आज की क्लास में बुक रीट कराए जाएगा एन्सी आटी मेरी पहली क्लास कंप्लीट होती है सर के साथ साथ मैंने पने बुक्स में टिक कर लिया है जो जो इन्पोर्टेंट पॉइंट्स है हेलो दोस्तो तो एक बज गया है और अब हम जा रहे हैं नहाने अब मिलते हैं नहाने के बाद नहने के बाद हमने लिया स्री क्रिष्ण भगवान जी का आसिरवाद अब हम खा लेते हैं खाना खाना खाने के बाद फिर अपनी इस्टडी स्टार्ट करेंगे स्वारी दोस्तों तो आज मेरी जियोग्राफी की एक इकलास थी अब मैं जो बुक्स में टिक लगाया था उनको अपने नोट्स में नोट डाउन करूँगा अब हम करेंगे अपनी इकोनॉमिक्स की दो क्लास दोस्तों मेरी पहली क्लास कंप्लीट हो चुकी है आप मेरे नोट्स में देख सकते हैं यह है मेरी दूसरी क्लास दोस्तों मेरी दूसरी क्लास भी कंप्लीट हो चुकी है आप मेरे नोट्स में देख सकते हैं मैं सभी चीज को नोट डाउन किया हूँ एक गंटे रेस्ट करने के बाद अब हम पढ़ेंगे जियोग्राफिका नोड़ एक गंटे जियोग्राफिका पढ़ने के बाद अब हम खाएंगे खाना इस खाना में बनाया पूरी सब्जी और खीर जो की खीर मेरी सबसे फेवरेट है अब हम पढ़ेंगे एक गंटे इंगलीज इंगलीज पढ़ने के बाद अब हम पढ़ेंगे एक घंडे इंगलीज इंगलीज पढ़ने के बाद अब हम करेंगे अपना रिवीजन जो चीज आज मैंने नई पढ़िया इकोनोमिक्स की मैंने दो क्लास किया है और जियोग्राफिक की एक क्लास तो आईए डिवीजन करते हैं रिवीजन करने के बाद हमने बड़ा भागवत गीता आज मैंने गीता में पढ़ा कि जो व्यक्ति सुप तथा दुख में विचलित नहीं होता और वो इन दोनों में शम्भाव रखता है वो निश्चित रूप से मुक्ति के योग्य है अगर आपको ये ब्लॉग अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सस्क्राइब जरूप कीजिए गाई जाहिन